Hey everyone, my name is Parth and welcome back to the YouTube channel. Baba Ranchhod Das कुछ नया लेकर आए हैं आपके इफेक्टिव रिवीजन के लिए। Parth Momaya ऐप डाउनलोड करोगे, ओपन करोगे तो होम पेज कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देता है एंड सबसे ऊपर आपको दिखते हैं साइंस के फ्लैश कार्ड्स। फ्लैश कार्ड्स की तो अपनी अलग ही हमने दुनिया बना रखी है जहां पे आधे आधे घंटे में आपके चैप्टर ऐसे ऐसे revise हो जाते हैं, ठीक है। फ्लैश कार्ड्स के अलावा केमिस्ट्री का practice का फीचर भी हमने यहाँ पे ऐड किया था, जिसमें हम केमिकल रिएक्शंस को टाइप करके उनके प्रोडक्ट बनाते हैं एंड प्रोडक्ट बनाने की practice हमारी यहाँ पे होती है। फॉर्मूला हमें याद हो जाते हैं, किस रिएक्शन में कौन सा प्रोडक्ट किस तरह से बन रहा है, वो सब कुछ यहाँ पे, यहाँ पे practice होता है, बराबर है। लेकिन उसी के साथ साथ कार्बन कंपाउंड्स में जब आप कार्बन कंपाउंड पढ़ोगे आपको पता चलेगा उसके अंदर एक IUPAC nomenclature, International Union of Pure and Applied Chemistry, ठीक है, इनके कुछ रूल्स होते हैं कंपाउंड को नाम देने के, इसको बोलते हैं IUPAC nomenclature. इसका भी एक कंसेप्ट आता है एंड बहुत ही अमेजिंग कंसेप्ट है, आप जब पढ़ोगे आपको बहुत मजा आएगा, लेकिन इसमें बहुत सारी practice रिक्वायर्ड है, तो वो practice हम आपकी यहां पर करा देंगे। तो यहां पर रिएक्शंस अलग हैं, कार्बन कंपाउंड के रिएक्शंस अलग एंड IUPAC name, इसका भी फीचर यहां पे ऐड हो गया है, ठीक है। कंसेप्ट एकदम सिंपल है, कंपाउंड आपको दिखेगा, आपको इसका नाम टाइप करना है, आप चेक पे क्लिक करोगे, करेक्ट होगा तो ग्रीन टिक आ जाएगा, नहीं तो रेड, रेड कलर का दिखेगा। अब यहाँ पे मैं कुछ भी टाइप करूंगा, चेक करूंगा तो गलत आंसर है, रेड आ जाएगा, ठीक है। अभी करेक्ट आंसर क्या है मुझे बताओ। चार कार्बन है, सेकंड कार्बन पे कार्बोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है, मतलब ऑक्सीजन लगा हुआ है, so it is a ketone, ठीक है। सो this is butanone, मुझे पता है मैं टाइप कर रहा हूं ब्यूटेनोन, करेक्ट आंसर है, नीचे आप सोल्यूशन में भी देख सकते हो ब्यूटेनोन। अब यहाँ पे नंबर देने की जरूरत नहीं है because यहां पर आ सकता है ऑक्सीजन या तो यहां पर आ सकता है, वो हमेशा सेकंड पे ही आएगा, थर्ड पे नहीं आएगा, तो यहाँ पे नंबर देने का पॉइंट नहीं बनता है। ये सारे रूल्स तो हम लेक्चर वगैरह में देखते हैं, लाइव लेक्चर में, यहाँ पे आपकी सिर्फ practice करने के लिए ये फीचर बनाया गया है, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे ऑलमोस्ट 45 46 कंपाउंड्स आपको मिल जाएंगे, जिसमें alkane, alkene, alkyne, halogen, alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid, ये सब कुछ इंक्लूडेड है, अमाइंस भी हैं। एंड चाहता हूं कि और भी आपको इसमें नए नए कंपाउंड्स ऐड करते जाऊंगा। 100, 200, 150 कंपाउंड आपको अगर दे दूंगा practice करने के लिए तो आपकी तो अलग ही मजा आ जाएगी, आपको फील आ जाएगा, ठीक है। अलग अलग आड़े टेढ़े शेप के कंपाउंड आपको मैं दूंगा practice करने के लिए। यहां पर 45 ऑलरेडी इंक्लूडेड है, ठीक है। नाउ ये क्या है, चार, चार कार्बन है, सेकंड पे OH लग रहा है, हाइड्रोक्सिल, मतलब ये तो अल्कोहल हो गया, क्या बन जाएगा, ब्यूटेन टू ऑल, ठीक है, करेक्ट है। अब यहां पर ये पंक्चुएशन आप नहीं दोगे ना, मतलब ये हाइफन वगैरह नहीं लगाओगे तो भी आपका आंसर करेक्ट दिखाएगा, because hyphen वगैरह तो हम एग्जाम में लगाएंगे, यहां तो मुझे क्विकली टाइप करके आंसर लाना है, ठीक है। रिवीजन जितना फास्ट होगा that is important, इसलिए हाइफन वगैरह नहीं लगाओगे तो भी यहाँ पे चलेगा। अच्छा, ब्यूटेन टू ऑल भी चलता है, फिर इसको टू ब्यूटेनॉल भी बोलते हैं, Both are correct answer, you can see in the solution. Butane two ol भी चलता है, टू ब्यूटेन ऑल भी चलता है, ठीक है। तो इस तरह से दोनों आंसर यहाँ पे आपको करेक्ट दिखाई देंगे। नाउ दिस इज, uh, चार कार्बन है and C O O H group है, मतलब ये हो गया तुम्हारा ब्यूटेनॉइक एसिड। बराबर है क्या स्पेलिंग? नहीं, स्पेलिंग गड़बड़ है। क्या है स्पेलिंग? ब्यूटेनॉइक एसिड, क्या बराबर है? बराबर है। व्यू सॉल्यूशन, ठीक है। चलो फिर चार कार्बन है, सेकंड कार्बन पे मिथाइल ग्रुप है, तो this is nothing but two methyl butane, two methyl butane correct answer है, ठीक है। पंक्चुएशन लगा देंगे, hyphen two hyphen methyl butane, इस तरह से आंसर आ जाएगा। Now C H three C H O, दो कार्बन है एंड सी एच ओ मतलब ये तुम्हारा एल्डिहाइड ग्रुप आ गया। So this is ethanal, ethanal correct answer. Then चार कार्बन, सेकंड पे क्लोरीन। मजा आ रहा है रिकॉर्ड करते वक्त भी मुझे टाइप करने में बड़ा मजा आ रहा है। टू क्लोरोब्यूटेन, क्या बराबर है आंसर? यस। तो बस इसी तरह से दस मिनट बैठोगे, पंद्रह मिनट बैठोगे, आपके फोर्टी फाइव सिक्सटी और भी ऐड करूंगा, अभी तो फोर्टी फाइव है, इसमें और भी ऐड होंगे, फिर भी दस पंद्रह मिनट में आपके फोर्टी फाइव कंपाउंड्स IUPAC practice हो जाएंगे। एंड सारे, काफी सारे कंपाउंड्स मैंने खुद बनाए हैं, आड़े टेढ़े शेप वगैरह देके, ठीक है। तो आपको बहुत मजा आएगा सॉल्व करने में। कुछ दिक्कत रहेगी तो let me know in the comments. And app के ऊपर भी चैट सेक्शन है, कहाँ गया चैट सेक्शन, यहाँ पर भी आप मुझसे आके डायरेक्टली सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी तो क्या बहुत कुछ फ्री दिया हुआ है ऐप के ऊपर, एक्सप्लोर कीजिए, कुछ डाउट रहेगा तो बताइए, ठीक है। I will see you in the next one, cheers.